हमने दो घटनाओं के बीच का समय अंतराल यह अलग-अलग फ्रेम में अलग-अलग हो सकता है इसकी चर्चा की समय विस्तार के रूप में और हमने एक सुतर का भी निगमन किया समय विस्तार के लिए और वो हमने लिखा डेल्टा-T प्राइम बराबर डेल्टा-T बटा स्क्वार रूट 1-V स्क्वार अर इसमें यह डेल्टा-T उस फ्रेम से ना पा गया है उस-स फ्रेम से ना पा गया है जिसमें दोनों घटनाएं एक ही जगह पर हो रही है और ये डेल्टा टी प्राइम उस फ्रेम से ना पा गया है जिसमें ये एक ही जगह पर नहीं हो रही है इनके एक्स कॉडिनेट अलग-अलग है और एस प्राइम वी वेलासिटी से एस की अपेक्षा चल रहा है तब हमने ये सारा सुत्र निकाला अगर हमारे पास दो फ्रेम से एस और एस प्राइम और दो घटनाए हो रही है और न तो एस फ्रेम में वो ये कही जगह पर है और न एस प्राइम फ्रेम में वो ये कही जगह पर है तब हम इस उतर का इस्तिमाल नहीं कर चकते हैं ये सावधानियाब रखिएगा जैसे अगर हमारे पास दो फ्रेम हो, S और S प्राइम और S फ्रेम में एक घटना E1 हो रही है, जो X1, X कॉर्डिनेट उसका X1 है, कुछ Y कॉर्डिनेट है, कुछ Z कॉर्डिनेट है और यह घटना T1 समय पर हो रही है, और E2 घटना है, जो की कुछ अलग समय पर हो रही है, अलग जगह पर भी हो रही है, X2, हम सरफ X दिशा के गतियों की बात कर रहे हैं, इसलिए Y और Z में हम परिवर्तन नहीं देख रहे हैं, तो अगर Y में Y1, Z1 ही हम लिख ले हैं, और T2 स है, एक घटना हैक जगह है पर हूई, दूसरि घटना है दूसरी जगह पर हूई, कुछ अलग समय पर हैं, और S अगर आप हम देखते हैं, तो यह जो E1 है, यह E1 कहीं और होगा, X1 प्राइम, Y1 प्राइम, Z1 प्राEम, और T1 प्राइम इस समय पर और इस स्थान पर होगा, y1 prime बराबर y1, z1 prime बराबर z1, x1 prime बराबर x1 minus vt1 तो ऐसा और e2 को जब हम देखेंगे, तो वो x2 prime और y2 prime और z2 prime और t2 prime इस समय पर होगा. अगर हम ये delta t prime लिखें, delta t prime याने t2 minus t2 prime minus t1 prime और delta t लिखें हम t2 minus t1, तो इन दोनों में ये relation नहीं होगा, अगर ये x1 और x2 अलग-अलग हो, x1 prime, x2 prime अलग-अलग हो. तो देखेंगे इसको भी, हम यहाँ t2 prime लिखते है, t2 prime minus t1 prime, तो t2 prime को क्या लिखेंगे हम? t2 minus x2 v by c square, बटा square root 1 minus v square by c square, और minus t1 prime है, उसको हम लिखेंगे, t1 minus x1 v by c square, बटा square root 1 minus v square by c square. और ये बरापर होगा, t2 minus t1, और साथ में, ये नीचे का दिनॉमिनेटर एक ही है, तो t2 minus t1, और minus v by c square, आप कॉमन ले ले, तो x2 minus x1, बटा square root 1 minus v square by c square. तो आप देख रहे हैं कि जैसे यहाँ पर सूत्र बना था मेरा, वैसा सूत्र वहाँ नहीं बन रहा है, इसको delta t prime अगर लिख ले आप, इसको delta t लिख ले आप, तो delta t prime, बराबर delta t minus v by c square, x2 minus x1, और तब बटा 1 minus v square by c square, ये सूत्र नहीं बन रहा है, समय विस्तार का जो सूत्र हमने लिखा था, उसके अलावा भी कुछ है, हाँ, x2 x1 अगर बराबर हो जाए, एक अही स्थान पर दोनों घटना हो एस frame में, तब फिर वापस हम वहाँ पहुँचते हैं, तो इसका ध्यान रखेंगे, अगर आपको समय अंतराल एक frame में दिया हुआ है, और दूसरे frame में निकालना है, और आप चाहते हैं इसका इस्तिमाल करना, तो आप ensure किजिए, कि दोनों में से किसी एक frame में, दोनों घटना एक ही जगह हो रही हैं, तब फिर उसको आप proper time interval कहें करके और दूसरे frame में निकाल सकते हैं, अब हम एक और विशे शुरू कर रहे हैं, और वो है, दो घटनाए एक ही समय पर हो रही हैं, जिसको हम simultaneously या समकालीन एक ही time पर दो घटनाए हो रही हैं, उसको एक frame से देखें, दूसरे frame से देखें, तो उसमें कैसा relation आता है, तो इसको कहते हैं, समकालीनता की आप एक शिकता, समकालीनता मतलब एक साथ होना, simultaneously होना, और आप एक शिकता का मतलब है, कि ये घटना भी दोनों घटना एक साथ हो रही हैं, ये बात भी frame पर निरभर है, एक frame में जो दो घटनाएं एक साथ हो रही हैं, वही दो घटनाएं किसी दूसरे frame में हो सकता है, कि एक साथ नहीं हो रही हो, इसको हम कहते हैं, कि ये simultanity जो है, ये भी relative है, किसी फ्रेम में है किसी फ्रेम में नहीं है उसको relativity of simultanity या समकाली निता की आप एक शिकता ऐसा कहते हैं तो माले हमाँ एस फ्रेम में दो घटनाएं हैं और पहली घटना एक जगह पर होती है दूसरी घटना कहीं और होती है लेकिन एक ही समय पर होती है यह और एक ही समय पर दो घटना होती है तो जो घटना e1 है और जो घटना e2 है तो एस फ्रेम में e1 के लिए x1, y और z की हम भोच चिंता नहीं कर रहे हैं और t समय पर यह घटना हो रहे हैं घटना हो रही है E1 और E2 भी उसी समय हो रहा है लेकिन कहीं और हो रहा है X2 YZ और T समय पर एक ही समय पर दोनों घटना हो रही है लेकिन अलग-अलग हो रही है एक X1 पर हो रही है दूसरी X2 पर हो रही है और इन घटनाओं को S प्राइम फ्रेम से देखा जाता है अगर इनी घटनाओं को S प्राइम फ्रेम से देखा जाए और यह हमारा X-axis का दिरेक्शन हो हमने YZ एक ही लिया है यहां और यहां और S प्राइम फ्रेम इस S प्रेम के अपेक्शा भी वेलासिटी से X-axis की तरफ चल रहा हो और उस S प्राइम में इन दोनों घटनाओं को हम का हम समय देखे तो क्या बनता है S प्राइम में देखे तो जो पहली घटना है वो कब हुई वो T1 प्राइम समय पर हुई और यह T1 प्राइम इन चीजों से कैसे सम्मनित है तो हम लारेंट्स transformation का उपयोग करें T1 minus X1 V by C square और बटा square root 1 minus V square by C square और T2 प्राइम इसी तरह से लिखे दूसरी घटना कब हुई यह E2 कब हुआ इस E2 का समय अगर हम S प्राइम से लिखते हैं तो वो बनेगा Y T है सेम T है T1 लिखने के जरूरत नहीं है मुझे वही T यहां भी है E2 के लिए भी वही T है तो इसलिए T minus E2 के लिए X2 है तो X2 V by C square और बटा 1 minus V square by C square तो आप देख रहे हैं कि T1 प्राइम और T2 प्राइम बराबर नहीं है यहां X1 है और यहां X2 है तो यह जो इसका calculation करेंगे इसका calculation करेंगे तो अलग अलग संख्याएं आने वाली है तो यहाने जो दो घटनाएं S फ्रेम में simultaneous थी एक साथ दोनों घटनाएं होई वही दोनों घटनाएं S प्राइम फ्रेम के लिए simultaneous नहीं है इसी को कहते हैं हम लोग समकाली निता कि आप एक्षकता या relativity of simultaneate और कितना अंतर है वह भी आप लिख सकते हैं T2 प्राइम माइनस T1 प्राइम इसको लिख सकते हैं अगर इसमें से इसको आप घटा देंगे तो minus V by C square को आप common करेंगे क्योंकि T से यह T कट जाएगा और minus V square V by C square को आप common करेंगे तो X2 minus X1 बटा square root 1 minus V square by C square ऐसा इस प्राकार से हम देखते हैं कि जो एक साथ हुआ दो घटनाएं एक साथ हुई वह भी एक साथ हुई की नहीं हुई यह बात फ्रेम पे निर्भर करती है अब हम इसका एक उदाहरन लेकर के और इसकी और व्याख्याक करने की कोशिश करते हैं फिर से हम एक थौट एक्सपरिमेंट की चर्चा करते हैं यानि एक ऐसा एक्सपरिमेंट जो सिर्फ कलपना में हम कर रहे हैं परनतु सभी सिध्धानतों को को वो शही सही उसकी व्याख्या वहां से होती हैं थो मालें आपके पास एक इस परकार का कुछ पकरन है जिसमें यहां पर एक दरवाजा है जिसको आप दोर वन ऐसा कह सकते हैं यहां पर एक दर्वाजा है जिसको आप डूर टू ऐसा कह सकते हैं और इस पाइप के ठीक बीच में एक सोर्स है जो किसी समय पे और दोनों तरफ लाइट की पल्स भेजता है या सभी तरफ लाइट की पल्स भेजता है और यह ठीक बीच में जितनी ये दूरी है उतनी ये दूरी है और यहां पर इंतिजाम इस प्रकार के हैं कि यह लाइट की पल्स जो इस तरफ को चली वो अगर यहां पहुंच जाए और इस दर्वाजे पर पढ़ जाए तो यह दर्वाजा खुल जाता है और लाइट की पल्स अगर यहां चली इस तरफ को और इसके उपर पड़ जाए तो यह दर्वाजा खुल जाता है तो अब बताएं अगर हम इस फ्रेम में काम कर रहे हैं जिसमें कि यह पूरा मेरा उपकरण स्थिर है इस फ्रेम में कि तो यहां से जब हम पल्स जन्रेट करेंगे यहां से जब अपनिकर करेंगे तो एक चंद के Racing के लिए और लाइट फैले की और इस तरह भी चलेुए इस तरह भी चलेँए तो पहली घटना है event E1 दरवाजा D1 खुल गया और दूसरी घटना है दरवाजा D2 खुल गया तो ये एक साथ हो रही है या D1 पहले खुल रहा है या D2 पहले खुल रहा है तो इसको अगर हम देखें तो इस फ्रेम से अगर हम काम करते हैं जिसमें ये पाइप स्थिर है यहां से यहां तक आने में जतना समय लगेगा और इसको यहां से यहां तक जाने में जतना समय लगेगा वह बराबर होगा क्योंकि light एक ही velocity से सभी तरफ चलेगी इधर को भी c velocity से और धर को भी c velocity से तो जब भी यहां पर हमने switch on किया और यहां से pulses निकले तो उस समय से जितनी देर के बाद यहां यह light पहुंचेगी ठीक उतनी देर के बाद यह light यहां पहुंचेगी इसलिए D1 और D2 एक साथ खुलेंगे तो हमने इस frame में इस frame को आप कुछ कह सकते हैं इसको आप s frame ऐसा नाम दे सकते हैं जो pipe का अपना frame है इस उपकरन का अपना frame है इस s frame में अगर हम बात करेंगे और हमारी घटनाए क्या है दीवन दर्वाजा खुल गया और दूसरी घटना है डीटु खुला डीटु दर्वाजा खुला और यह दोनों सामल्टेनियस है दोनों दर्वाज एक साथ खुलते है यह खुलता है उसी समय में यह भी खुलता है सामल्टेनियस है अब इसी प्रयोक को आप एस प्राइम फ्रेम से देखें जो इस एस फ्रेम के पेक्षा एकस एक्सिस कि तरफ जो हम इधर दाहिने तरफ लेंगे वी वेलॉसिटी से चल रहा है तो उस फ्रेम से सब कैसा नजर आएगा उस फ्रेम से सारा मामला कैसा नजर उस फ्रेम पे यह पूरा उपकरन बाई तरफ याने नेगेटिव एक्स एक्सेस के तरफ वी वेलासिटी से चल रहा होगा तो एस प्राइम फ्रेम से अगर इसकी हम अनालिसिस करेंगे तो हम देखेंगे कि यह उपकरन है और यह पूरा उपकरन इसके साथ जो यह जुड़ा हुआ यहां पे हमारा यह सर्कृट है यह जहां से पल्स निकलती है वो भी है यह सब कुछ इस तरफ वी वेलासिटी से चल रहा है इस प्रेम में देखेंगे तो ऐसा नजर आएगा तो क्या पता चलेगा यहां से जब सर्कृट अन हुआ तो यहां से एक पल्स इस तरफ को चली और एक तरफ इस तरफ को यह पल्स चली अब ये पल्स इस तरफ को जा रही है और ये जो दर्वाजा डीटू है वो इस तरफ को आ रहा है तो इस पल्स को कितनी दूरी चलना पड़ा ये जिस समय में इस पर आके टकराएगी उस समय दर्वाजा अब यहां नहीं हो करके कहीं इधर होगा यहां कहीं पर होगा क्योंकि पल्स को चलने में समय लग रहा है और लगातार यह उपकरन बाइं तरफ वी वेलास्टी से चल रहा है तो लाइट को कितना दूर चलना पड़ा डीटू तक पहुंचने के लिए इतना इतनी दूरी चलना पड़ा दूसरी तरफ डीवन को अगर देखें इस डीवन को अगर देखते हैं हम तो यह लाइठ की पल्स यहां से जब निकली शुरू होई और इस तरफ को दर्वाजे तक पहुंचने में उतनी दिर में यह पूरा उपकरण इस तरफ को खिसा कराए लगातार खिसा कराए इसलिए यह लाइट की पुल्स जब इसको हिट करेगी उस समय में दर्वाजा यहां नहीं हो करके यहां कहीं पर होगा और इसलिए लाइट को इतनी दूरी चलनी पड़ेगी इतनी दूरी लाइट को चलनी पड़ेगी दर्वाजे डीवन तक पहुंचने के लिए प्रकाश को इस पल्स को इतनी दूर चलना पड़ेगा जबकि डीटू तक पहुंचने के लिए इसको इतनी दूर चलना पड़ेग और light की velocity दोनों तरफ बराबर है अर्था light d2 पर पहले पहुंचेगी और d1 पर बाद में पहुंचेगी और light पहुंचता ही दर्वाजा खुलता है तो d2 यहां पहले खुलेगा और d1 यहां बाद में खुलेगा तो s प्राइम से अगर हम देखते हैं तो हम क्या पाते हैं कि ds से जब हमने देखा था तो यह simultaneous था यह समकालीन था यह दोनों घटना एक ही समय पर हुई थी दोनों दर्वाजे साथ खुले थे दोनों दर्वाजे एक साथ खुले थे लेकिन s प्राइम से जब हम देख रहे हैं वही दोनों दर्वाजे वही घटनाए यह d2 पहले खुल रहा है d2 पहले खुल रहा है और d1 बाद में खुला एक ही टाइम पर दो घटनाए हो रही है यह बात फ्रेम डिपेंडेंट है इस फ्रेम में ऐसा हो रहा है लेकिन इस फ्रेम में ऐसा नहीं हो रहा है इसी उपकरन को इसी प्रयोग को आप और फ्रेम से देखने की कोशिश कीजिए और उसका नाम हम देंगे s डवल प्राइम फ्रेम एक और फ्रेम s double prime frame जो इस s frame के अपेक्षा यह अगर s frame है तो s prime frame है जो इस तरफ v velocity से चल रहा है और हम एक और frame बना लेते है s double prime जो इस s की अपेक्षा इस तरफ को v velocity से चल रहा है और s frame की अपेक्षा अगर हम इस पूरे उपकरन को देखें इस s prime s double prime frame की अपेक्षा इस पुरी पुरे प्रयोग को हम देखें तो हम क्या पाएंगे s की अपेक्षा s prime बाई तरफ negative x axis की तरफ v velocity से चल रहा है अर्थात s double prime की अपेक्षा यह s जो है वो दाहिनी तरफ v velocity से चल रहा है यहां से देखेंगे तो सब कुछ दाहिनी तरफ जाता हुआ दिखाई पड़ेगा जो s में स्थिर था वो सब दाहिनी तरफ जाता हुआ दिखाई पड़ेगा और यह उपकरन s frame में स्थिर था s double prime से देखेंगे तो यह उपकरन दाहिनी तरफ positive x-axis के तरफ v velocity से चलता हुआ दिखेगा तो क्या situation है s double prime से देखने पर यह pipe है उपकरन है instrument है यहां पर यह d1 दर्वाजा है यहां पर d2 दर्वाजा है और यह पूरा उपकरन यहां बीच में यह source है जहां से light को हम on off करते है यह पूरा उपकरन इस दिशा में v velocity से चल रहा है और हमने किसी समय इस circuit को on किया और यहां से pulses निकली एक pulse इस तरफ को चली एक pulse इस तरफ को चली तो आप क्या पाएंगे यह pulse d2 को कहा मिलेगी थोड़ा समय लगेगा pulse को d2 तक पहुंचने में उतने समय में यह d2 कुछ आगे खिसक चुका होगा क्योंकि यह पूरा उपकरन इस तरफ को v velocity से चल रहा है जब हम s double prime से बात कर रहे है तो इसलिए यह जो pulse मिलेगी d2 को यहां कहीं पर जा करके मिलेगी यहां कहीं पर मिलेगी जिस समय pulse d2 पर पड़ेगी उस समय d2 यहां कहीं पर होगा और दर्वाजा खुल जाएगा जिस पल्स पड़ेगी दर्वाजा खुल जाएगा इधर देखें इधर यह pulse इस d1 दर्वाजे पर कब पड़ेगी तो कुछ समय तो लगेगा इसको यहां तक पहुंचने में और उतने टाइम में यह d1 दाहिनी तरफ खिश्का हुआ होगा और इसलिए यहां कहीं पर इसको मिलेगी यह pulse इसको यहां कहीं पर मिलेगी तो इधर light को सरफ इतनी दूरी चलनी पड़ी और इधर light को इतनी दूरी चलनी पड़ी दर्वाजे तक होँचने क जब तक वो निर्वात में है इसलिए प्रकाश को यहां से यहां तक आने में कम समय लगेगा डीवन तक आने में कम समय लगेगा और D2 तक जाने में ज्यादा समय लगेगा ज्यादा लंबाई तये करनी है और जैसे ही लाइट पड़ती है दर्वाजे पे दर्वाजा खुल जाता है हमने वैसा ही इलेक्ट्रानिक्स बना रखा है तो क्या हुआ देवन पहले खुलेगा और D2 उसके बाद खुलेगा यह दोनों घटनाए समकाली नहीं है और D1 पहले खुल रहा है तो यह स्डैबल प्राइम से अगर हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि D1 पहले खुला और D2 बाद में खुला, तीनों फ्रेम में तीन अलग अलग परिस्थितिया है, एस फ्रेम में दोनों दर्वाज़ साथ खुल रहे हैं, एस प्राइम फ्रेम में D2 पहले डीवन बाद में और इस डबल फ्राइम में D1 पहले और D2 बाद में, तो न केवल घटनाएं समकालीन या असमकालीन हो जाती है फ्रेम बदलने से एक फ्रेम में simultaneous है दूसरे फ्रेम में simultaneous नहीं रह जाती है उनके उनका क्रम भी बदल सकता है कौन सी घटना पहले घटी है और कौन सी घटना बाद में घटी है उसका क्रम भी अलग-अलग फ्रेमों में अलग-अलग हो सकता है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, S' में और S' में आप देखो, तो S' में D2 पहले खुला, D1 बाद में खुला, S' में आप देखो, तो D1 पहले खुला, D2 बाद में खुला, यानि घटनाओं का जो करम है, पहले कौन, बाद में कौन, वो भी frame dependent है, तो अगर Olympics के अंदर में race हो रही है, competitions हो रहे हैं, कौन सा धावक कितने समय में पहुचा, और कौन पहले पहुचा, कौन बाद में पहुचा, उसके अनुषार निरने होते हैं पुरसकारों के, अगर किसी होर फ्रेम से इस पुरे घटना क्रम को एनलाइज किया जाए तो शायद जो फर्स्ट किया था वो फर्स्ट नहीं करके जगन कर जाता जो जगन किया था वो फर्स्ट कर जाता इस प्रकार की चीजें होती है इस प्रकार की चीजें हो सकती है लेकिन अगर घटनाओं का क्रम बदल सकता है तो ऐसा हो सकता है कि पेड़ पर से सेव टूटा घटना एक और जमीन पर आकर के वह सेव ठप से गिरा घटना दो तो हम तो अपने धर्ती के फ्रेम से जब देखते हैं तो देखते हैं कि सेव टूटा पहले और धर्ती पर गिरा बाद में तो हमारी घटनाओं का क्रम क्या है पहले सेव टूटा बाद में सेव गिरा क्या किसी दूसरे फ्रेम से हम इनालिसिस करें तो ऐसा हो सकता है क्या कि क्रम पलट जाए सेव टूटे बाद में धर्ती पर ठपस गिरे पहले जैसे यहां क्रम बदल गया है क्या वहां क्रम बदल सकता है तो उसकी भी चर्चा हम करते हैं फिर से हम समय विस्तार के सूतर पर चलते है और वो सूतर हमने लिखा था डेल्टा टी प्राइम बराबर डेल्टा टी बटा स्क्वारूट 1 माइनस वी स्क्वार बाई स्क्वार या टी 2 प्राइम माइनस टी 1 प्राइम बराबर टी 2 माइनस टी 1 बटा स्क्वारूट 1 माइनस वी स्क्वार बाई सी स्क्वार अगर किसी फ्रेम में दो घटनाएं एक ही स्थान पर हो रही हो उस फ्रेम में उन दोनों घटनाओं के बीच का जो समय अंतराल है वो बाकि दूसरे फ्रेमों में जब जाएंगे तो ऐसा कुछ मिलेगा, यहां आप देख रहे हैं कि अगर T2 बड़ा है T1 से, यह पॉजिटिव है, तो यह भी पॉजिटिव ही होगा, अर्था T2 प्राइम बड़ा होगा T1 प्राइम से, अगर दूसरा सेकेंड वाला जो इवेंट है T2 वो बाद में हुआ है और T1 पहले हुआ है इस फ्रेम में, तो हर एक दूसरे फ्रेम में, T2 बाद में ही होगा और T1 पहले ही होगा क्योंकि इसके चिन्ह के बदलने के कोई गुंजाइश नहीं है तो यानि अगर हमारे दो इवेंट्स किसी फ्रेम में एक ही जगह पर हो जाएं तो उनके बीच का समय अंतराल अलग-अलग फ्रेम में बदल तो सकता है लेकिन क्रम नहीं बदल सकता है order of events कौन पहले कौन बाद में यह नहीं बदल सकता है तो हम सेव के टूटने और जमीन पर गिरने की घटना को सोचे अगर सेव यहां कहीं से गिरा तो घटना E1 यहां कहीं से गिरा और गिर करके जमीन के ओपर उसने यहां पर हिट किया यह घटना E2 जमीन के फ्रेम पे धरती के फ्रेम से गर देख रहे हैं तो यह घटना अलग-अलग जगहों पर हो रही है और अलग-अलग समय पर हो रही है लेकिन मान ले यह H उंचाई से गिरा जमीन के फ्रेम में जो समय का अंतर है वो कुछ अंतर T0 है यानि यह T बराबर 0 पर यहां से तूटा और यह T बराबर T0 पर यहां पर यह पहुंचा और अब आप एक ऐसे फ्रेम की कलपना करें जो कि इस दिशा में जमीन की अपेक्षा वी बराबर H बटा T0 इतने वेलोसिटी से नीचे आ रहा है इस प्रकार के फ्रेम की आप कलपना करें और जिस समय यह जो X Y Z axis हमने बना है origin बनाया है माल ने जिस समय यह सेव टूटा तो यह origin यहां पर था यह origin के सामने ही सेव टूटा तो जब यह यहां पर गिरेगा सेव जमीन के ऊपर यह फ्रेम कहा होगा यह origin कहा होगा में यह जमीन के आपक्षा देख है कितना चलेगा है यह सब्सक्राइब कि क्योंकि यस Wire d にょ समय में यह कितना चलेगा विलॉससैटी इंटू टाइम तो HTML इंटू टी नौट याने हमेच दूटी चलेगा इस इस टी नौट समय में यह origin यहां से खिशक करके यहां पहुंच जाएगा और उसी टी नौट टाइम में यह सेव यहां से चल करके यहां पहुंचता है यानि जो दोनों घटना हैं यहां पर सेव का तूटना यह घटना हम E1 कह जाकते हैं यह कहां पर हुई है एक्स प्राइम बराबर 0 पर हुई है इसमें जो कॉडिनेट्स है उसको हम एक्स प्राइम लिख रहे हैं एक्स प्राइम बराबर 0 वाई प्राइम बराबर 0 जेट प्राइम बराबर 0 यहां पर हुई है और सेव का जमीन पर पहुंचना यह घटना कहां पर हुई है यह घटना भी एक्स प्राइम बराबर जिरो वाई प्राइम बराबर जिरो जट प्राइम बराबर जिरो पर ही हुई है यानि इस फ्रेम में यह दोनों घटनाएं एक ही स्थान पर होई हैं और किसी फ्रेम में अगर दो घटनाएं एक ही स्थान पर होती हैं तो उनके उनका क्रम नहीं बदल सकता किसी दूसरे फ्रेम से भी जाकर देखेंगे तो करम वही रहेगा तो किसी भी फ्रेम से देखें जमीन के फ्रेम से देखें इस बॉक्स के फ्रेम से देखें किसी दूसरे बॉक्स के फ्रेम से देखें इधर जाते हुए फ्रेम से देखें उधर जाते हुए फ्रेम से दे वैसी घटनाएं उनका करम बदल सकता है तो जो कारण और प्रभाव के रिष्टे से जुड़ी है मैंने आम खाया और तब गुठली को फेका तो मेरा आम छीलना आम खाना वो कारण है और गुठली का बाहर फेका जाना उसका प्रभाव है शेव का तूटना कारण है और जमीन पर गिरना प्रभाव है जो घटनाएं इस तरह की होती हैं इसमें से एक कारण कहा सकता है दूसरा प्रभाव कहा सकता उनका करम नहीं बदलता इसको हम लोग कहते है प्रंसिपल ओफ कॉजलिटी तो अनेक ऐसी घटनाए हो सकती है जो अलग-अलग फ्रेम में अलग-अलग उनका करम हो लेकिन ऐसी घटनाए होंगी जो इस प्रकार के रिष्टों से जुड़ी है जिनके करम नहीं बदले जा सकता